अगर कोई ओपन कैपिंग फिटिंग का स्विच बॉक्स टूट जाता है तो वहाँ पर करंट आने का खतरा बना रहता है, तो आप उसको किस तरीके से चेंज करेंगे। और मैं यहाँ पर आपको बताऊँ कि अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो आप यहाँ पर लाइट को ऑफ करके काम करें। अगर आप एक परफेक्ट electrician हैं तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से हैंडल करें, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, मैं आपको आपको बता रहा हूँ, आपको उस हिसाब से करना है अगर आप परफेक्ट electrician हैं तो। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो कि सभी स्विचों में हमारा एक फेज़ वायर लूप हो रहा है, कुछ इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले फेज़ वायर निकालना है। मैं यहाँ पर निकालूंगा सबसे पहले पॉइंटों को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं पॉइंटों को निकाल रहा हूँ। पॉइंटों से मतलब यहाँ पर जो अपने होल्डर, सीलिंग रोज, पंखे का जो पॉइंट होता है उसको यहाँ पर मैं निकाल रहा हूँ, उनके वायरों को यहाँ पर मैं पहले निकाल रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सभी पॉइंटों को निकाल रहा हूँ धीरे धीरे से, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखते रहें, बाकी यहाँ पर आपको मैं कंप्लीट बता रहा हूँ। तो यहाँ पर हमने सभी पॉइंटों को निकाल दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल पॉइंट हमारे यहाँ पर पाँच पॉइंट बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच पॉइंट हैं हमारे। उसके बाद में यहाँ पर मैं निकालूंगा फेज़ वायर को, जो कि हमारा मेन सप्लाई का फेज़ वायर है, जो कि सफ़ेद कलर का है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सफ़ेद कलर का हमारा मेन फेज़ वायर है, इसको भी मैं यहाँ पर निकाल दूंगा और इसको सबसे अलग कर दूंगा क्योंकि इसमें हमारा अभी करंट आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको अलग कर दूंगा। यहाँ पर मैंने निकाल दिया है इसको, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और इसको कैपिंग के अंदर डाल दूंगा कुछ इस तरीके से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप फेज़ वायर को सबसे पहले हटाना चाहते हो, फेज़ वायर को हटा सकते हो, तो आपको बहुत आसानी रहेगी वर्क करने में। अगर आप एक नॉर्मल electrician हैं, अगर आप वर्क सीख रहे हैं तो आप सबसे पहले फेज़ वायर को ही हटाएं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पर जो फ़ैन का पॉइंट था पंखे का, उसको भी मैंने यहाँ पर हटा दिया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो कि हमारे सारे वायर ब्लैक कलर के हैं, उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ना है, केवल यहाँ पर आपको समझना होता है। तो यहाँ पर हमारे सभी वायर हट चुके हैं और ये जो एंड में हटता है हमारा ये न्यूट्रल वायर जो कि छिला हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे एंड में इसको हमने यहाँ पर हटाया है। तो हम यहाँ पर इस बॉक्स को खोल देंगे, इसमें से इसको निकाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको निकाल दिया है। अब यहाँ पर हम नया बॉक्स ऐड करने वाले हैं, लगाने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारा नया बॉक्स देख सकते हैं आप किस इस प्रकार का हमारा नया बॉक्स है। ओपन कैपिंग फिटिंग का यह बॉक्स है जो कि जिसके अंदर स्विच सॉकेट के अंदर स्क्रू का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर आपको सभी जो हमारे पुराने स्विच सॉकेट हैं जो कि ठीक हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं है, सभी वर्क कर रहे हैं, तो आपको सभी को उस बॉक्स में लगा देना है नए वाले में, और उनके पेचों को ठीक तरीके से लगा देना है। पुराने वाले में से खोल लेना है, उसके बाद में नए वाले में से लगा देना है। तो यहाँ पर हमने इसकी wiring कंप्लीट कर दी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं पूरा यहाँ पर किस तरीके से किया है हमने। और अब हम कर रहे हैं यहाँ पर इसको इंस्टॉल, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले हमने यहाँ पर फेज़ वायर को लगा दिया है, जो कि हमारा मेन सप्लाई का फेज़ वायर है, सफ़ेद कलर का। देख सकते हैं आप यहाँ पर सफ़ेद कलर का वायर लग चुका है, आपको भी इसी तरीके से लगा देना है, ओके। तो यहाँ पर हमारा फेज़ वायर लग चुका लग चुका है और अब लगा रहे हैं हमारे fan फ़ैन वाले पॉइंट को। तो यहाँ पर हमने फ़ैन फ़ैन के पॉइंट को रेगुलेटर में जॉइंट कर दिया है और यहाँ पर टेप भी लगा दिया है। तो यहाँ पर फेज़ लग चुका है हमारा, फ़ैन का पॉइंट लग चुका है, ठीक है। अब लगाने हम वाले हैं हम न्यूट्रल वायर को। तो ये हमारा न्यूट्रल वायर है जो कि यहाँ पर छिला हुआ था, ठीक है। यहाँ पर ये छिला हुआ है, इसको यहाँ पर ठीक तरीके से सेट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर इसमें जॉइंट कर देंगे जो कि हमारा टू पिन सॉकेट में न्यूट्रल वायर, न्यूट्रल का करंट पहुंचेगा। तो यहाँ पर हमारा टू पिन में भी पहुंचेगा, उसके बाद में हमारा यहाँ पर फाइव पिन सॉकेट में भी पहुंचेगा। यहाँ पर अब अब बचते हैं हमारे पॉइंट के वायर। पॉइंट के वायरों को अभी हम यहाँ पर सभी स्विचों में लगा देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी स्विचों में लगा दिया, बाकी हमारा ये एक बच रहा है उसको भी यहाँ पर हमने कंप्लीट लगा दिया है। तो यहाँ पर अब आप अब आप यहाँ पर इसकी wiring समझें, क्योंकि हमने यहाँ पर आपका ज़्यादा टाइम नहीं लिया है, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने लगाया, आप यहाँ पर वीडियो को रोक कर समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर हमने दो कट लगा लिए हैं जो कि हमारे यहाँ पर कैपिंग कैपिंग के अंदर यहाँ पर ये सेट होने वाला है। देख सकते हैं आप यहाँ पर सेट हो चुका है। अब यहाँ पर हम मार्किंग कर लेंगे कुछ इस तरीके से, ताकि हमारा ड्रिल करके यहाँ पर होल कर सकें। तो हमने यहाँ पर मार्किंग कर ली है। अब हम यहाँ पर ड्रिल से होल करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर इसमें गुल्ली लगा करके इस बॉक्स को स्क्रू स्क्रू की मदद से यहाँ पर कंप्लीट लगा देंगे। तो यहाँ पर हमारा कंप्लीट लग, लग चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर लाइट भी आ चुकी है। हमने फ्रीज के प्लग को इसमें लगा दिया है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक दुकान का स्विच बॉक्स है जिसके अंदर यहाँ पर ये बोर्ड टूटा हुआ, तो यहाँ पर हमने इसको चेंज कर दिया है बड़ी आसानी से।